तो स्वागत है आज के एक और नए वीडियो में, जहां पे हम बात करेंगे top 10 south Indian mystery suspense crime thriller movies के बारे में। सारी ही मूवीज एक से बढ़कर एक होने वाली है, क्योंकि इनमें मज़ेदार स्टोरी लाइन तो है ही, साथ ही में तड़का डाल देने वाला सस्पेंस भी देखने को मिल जाता है। तो कोई भी मूवी आपसे मिस ना हो, इसीलिए टाइम स्टैम्प्स के साथ हर एक मूवी को देख के जाना। और ये मूवीज़ लाने में काफ़ी मेहनत लगती है, तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो वीडियो को करते हैं शुरू। तो नंबर टेन पे एक मज़ेदार मर्डर मिस्ट्री मूवी आपको देखने को मिल जाती है, जहां पे कहानी की बात करें तो विक्रमादित्य नाम का पुलिस ऑफिसर और उसी के साथ एक वकील दोनों ही मिलके राजेंद्र नाम के बंदे का जो मर्डर हो गया है उसकी मिस्ट्री को सॉल्व करेंगे। राजेंद्र की मर्डर मिस्ट्री पूरी ही तरीके से एक नया मोड़ ले लेती है, जब उसी की बेटी और उसका प्रेमी इस मिस्ट्री का मेन सस्पेक्ट बन जाते हैं। बहुत ही कमाल की स्टोरी जो जैसे ही आगे बढ़ती जाएगी आपको उतना ही हुक करती जाएगी। एक बार तो आपको ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए इसके सस्पेंस और मिस्ट्री के लिए। मूवी का नाम है प्लान बी, जो कि 2021 में आई थी। 6.2 की आईएमडीबी रेटिंग देखने को मिल जाती है। उसी के साथ कमाल का सस्पेंस तो इसमें है ही। तो नंबर नाइन पे भी एक काफ़ी कमाल की सस्पेंस मिस्ट्री मूवी आपको देखने को मिल जाती है, जहाँ पे स्टोरी लाइन की बात करें तो एक छोटे से गांव में एक लाइब्रेरी होती है, जहाँ पे 1995 की एक ऐसी किताब है जो कि वहाँ पे मौतों का कारण बनती जा रही है। आखिर स्टोरी में वो किताब कौन सी है और ऐसा क्या राज छुपा है कि उस किताब के कारण एक के बाद एक मर्डर्स होते जा रहे हैं। मूवी आपको ज़रूर देखनी चाहिए इसकी स्टोरी लाइन के लिए, इसकी मिस्ट्री के लिए और इसकी राइटिंग के लिए। बहुत ही अच्छी राइटिंग देखने को मिली जाती है इस मूवी में। मूवी का नाम है ग्रंथालयम, जो कि 2023 में आई थी। 7.7 की आईएमडीबी रेटिंग और इसी के साथ ये भी एक मस्ट वॉच मूवी बनी जाती है। तो हमारी नंबर एट की मिस्ट्री थ्रिलर मूवी के ऊपर आ जाए तो यहाँ पे रवि कुमार नाम का एक नया नया ऐसा ही आया होता है। उसी के पास मैरी नाम की लड़की मदद मांगने के लिए आती है। मदद मांगने के तुरंत ही बाद मैरी को ये एहसास हो जाता है कि जितनी चीज़ें उसको सरल दिख रही है ना उतनी है नहीं, चीज़ें बहुत ही ज़्यादा उलझी हुई हैं। उसी के साथ कैसे ऐसा ही उसकी मदद कर पाएगा कि नहीं। देखो स्टोरी के बारे में मैं कुछ भी ज़्यादा नहीं बताना चाहता, मूवी की स्टोरी कुछ है ही ऐसी कि स्पॉइल हो जाएगी। इसकी मिस्ट्री और सस्पेंस वाली जो स्टोरी लाइन है ना वही इस मूवी को काफ़ी खास और अंडररेटेड भी रखती है। मूवी का नाम है मैरी, जो कि 2023 में आई थी। सेवन की आईएमडीबी रेटिंग और इसी के साथ ये भी एक मस्ट वॉच मूवी बन जाती है। तो अगर हम हमारे सेवन नंबर पे आने वाली मूवी की बात कर ले तो यहाँ पे तीन दोस्त मिलके अपने एक दोस्त की कंजूस माँ से कैसे पैसे और खजाना चुराने की पूरी ही कोशिश करते हैं वही देखने को मिल जाता है। एक बहुत ही कॉमेडी और मिस्ट्री वाली हिस्ट मूवी आपको देखने को मिल जाती है, जहाँ पे लीड में आपको योगी बाबू देखने को मिल जाते हैं। उनकी कॉमेडी तो आपको पता ही होगा कि कितनी अच्छी होती है। उसी के साथ मूवी की स्टोरी लाइन भी काफ़ी ठीक ठाक है, जो कि आपको एंड तक हुक तो कर ही लेगी। मूवी का नाम है चार्म्स बॉन्ड, जो कि 2023 में आई थी। 5.1 की आईएमडीबी रेटिंग। अगर आपको ऐसी मूवीज़ देखना पसंद है तो एक बार ज़रूर कंसीडर करना, बहुत ही अच्छी मूवी मुझे तो लगी।
तो नंबर सिक्स पे एक बहुत ही अच्छी कोर्ट रूम ड्रामा मूवी देखने को मिल जाती है, जहाँ पे आपको लीड में अर्जुन रामपाल देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पे एक सामाजिक कार्यकर्ता पे दो बच्चों के मर्डर का इल्ज़ाम लग चुका है। अब वो सच है कि झूठ वो तो आप मूवी में जाके ही जानो, लेकिन मूवी आपको ये दिखा देगी कि गरीबों को कितनी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है जब उनका केस किसी बहुत ही रईस आदमी के सामने होता है। और उसी के साथ अर्जुन रामपाल ने जो एक्टिंग इस मूवी में की है ना, वो आपको बहुत ही ज़्यादा चौंका के रख देगी। बहुत ही अच्छी मूवी है, एक बार ज़रूर देखनी चाहिए। मूवी का नाम है नेल पॉलिश, जो कि 2021 में आई थी। 7.2 की आईएमडीबी रेटिंग, ये भी एक मस्ट वॉच मूवी है यार। तो हमारी नंबर फाइव की मूवी की बात कर ले तो एक बहुत ही मज़ेदार फैंटेसी मिस्ट्री थ्रिलर मूवी आपको देखने को मिल जाती है, जहां पे आपको लीड में समंथा एक्ट करते हुए देखने को मिल जाती है, जहां पे हमारी मेन कैरेक्टर का नाम है सावित्री, जो कि एक सत्तर वर्षीय लेडी होती है। वो अपनी लाइफ से बहुत ही ज़्यादा नाखुश होती है और इस चीज़ के लिए वो भगवान को कोसती रहती है। लेकिन जब वो एक दिन स्टूडियो में अपना फ़ोटो क्लिक करवाती है तो वो एक ऐसा मैजिकल स्टूडियो होता है जिसकी वजह से सत्तर वर्ष की सावित्री वापस से चौबीस साल की हो जाती है। अब उसकी लाइफ में उसने जो जो नहीं किया वो चौबीस साल की होने के बाद करेगी, वही आपको स्टोरी लाइन और जर्नी देखने को मिल जाती है। प्लस आपको काफ़ी सारे रियल लाइफ के लेसन्स भी ये मूवी देकर जाती है और इसमें काफ़ी अच्छी कॉमेडी भी देखने को मिल जाती है। अगर आपको फैंटेसी मिस्ट्री थ्रिलर मूवीज़ देखना पसंद है तो ये मूवी को ज़रूर ट्राई करना। मूवी का नाम है ओ बेबी, जो कि 2019 में आई थी। 7.3 की आईएमडीबी रेटिंग देखने को मिल जाती है। तो अब हमारी नंबर फोर की मूवी पे आ जाते हैं। नंबर फोर पे भी एक काफ़ी अच्छी मूवी देखने को मिल जाती है, जहाँ पे स्टोरी लाइन में तीस मार खान नाम का एक लड़का होता है, वहीं पे सामने वसुधा नाम की एक लड़की होती है, जो कि दोनों ही शादी कर लेते हैं। हमारा जो मेन लड़का कैरेक्टर है वो गैंगस्टर्स लोगों के साथ काम कर रहा होता है और गैंगस्टर के साथ काम छोड़ने के बाद और शादी कर लेने के बाद कुछ ऐसी चीज़ होती है जिसकी वजह से उसकी बीवी को वो खो देता है। अब पूरी ही मूवी में वो क्या क्या करेगा वो आप मूवी में जाके ही जानो। एक बहुत ही अच्छी वेंडेटा और रिवेंज वाली स्टोरी लाइन इस मूवी में आपको देखने को मिल जाती है। उसी के साथ ठीक ठाक सा एक्शन भी इस मूवी में प्रोवाइड कर दिया गया है। मूवी का नाम है तीस मार खान, जो कि 2022 में आई थी। 5.5 की आईएमडीबी रेटिंग। हमारी नंबर थ्री की सस्पेंस मिस्ट्री मूवी की बात कर ले तो यहाँ पे रुद्र प्रभाकरण नाम का जो आदमी होता है वो अपने बीवी को मारने के चक्कर में जेल में चला जाता है और कुछ सालों के बाद जब जेल में अपनी सज़ा काटने के बाद वो बाहर आता है तब वो बहुत ही अहिंसक जीवन जीने का शुरू कर देता है। लेकिन अब उसके जीवन में क्या क्या होगा, क्या उसकी बीवी को उसी ने मारा था कि नहीं, कि कौन उसको मार दिया था और अब वो उसके बारे में पता करेगा कि नहीं, वही सब आपको इस मूवी में देखने को मिल जाता है। साथ ही में मूवी में काफ़ी अच्छा एक्शन भी देखने को मिल जाता है और बहुत सारे और भी एलिमेंट्स हैं जो कि आपको मूवी में हुक करने का काम करते हैं। मूवी का नाम है द्रौपदी, जो कि 2022 में आई थी। एक बार तो आपको ये मूवी को भी ज़रूर ट्राई करना चाहिए। मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की बात करें तो 3.8 की आईएमडीबी रेटिंग देखने को मिल जाती है।
हमारी नंबर टू की कमाल की मूवी पे आ जाते हैं, जहाँ पे आपको स्टोरी लाइन देखने को मिल जाती है दो जुड़वा भाइयों की जो कि बचपन में जुदा हो गए थे। यहाँ पे आपको लीड में राम पोथीनेनी एक्टिंग करते हुए देखने को मिल जाते हैं। अब जो दोनों भाई बचपन में जुदा हो गए थे, कैसे बड़े होने के बाद एक मर्डर मिस्ट्री के कारण एक दूसरे के सामने आ जाते हैं और कैसे वो दोनों अपने अपने रास्ते पे सही चल रहे हैं कि नहीं, या फिर दोनों ने क्या गड़बड़ें की हैं, वही आपको इस मूवी में देखने को मिल जाती है। बहुत ही अच्छी मिस्ट्री और सस्पेंस वाली मूवी आपको ये देखने को मिल जाती है। प्लस आपको जो इस मूवी में एक्शन देखने को मिलता है ना, वो भी काफ़ी अच्छा है। मूवी का नाम है रेड, जो कि 2021 में आई थी। 6.4 की आईएमडीबी रेटिंग। और अगर आपको मिस्ट्री, सस्पेंस और एक्शन वाली मूवीज़ देखना पसंद है तो ये मूवी को एक बार ज़रूर कंसीडर करना। तो नंबर वन की मूवी पे आ जाए तो एक बहुत ही कमाल की हिस्टोरिकल मिस्ट्री मूवी आपको देखने को मिल जाती है, जहां पे आपको नानी, साई पल्लवी और कीर्ति शेट्टी लीड में देखने को मिल जाते हैं। और कैसे इनके पिछले जन्म की स्टोरी को भी पोर्ट्रे करके दिखाया गया है ना, वो देख के आपको काफ़ी मज़ा आएगा। मूवी का screen play, writing, story telling बहुत ही अच्छी है, इसीलिए मैंने इसको नंबर वन पे रखा है। एक बार आपको ये मूवी भी ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। तो उसी के साथ ये थी वो आज की हमारी top ten south Indian movies, जो कि सारी ही यूनिक और कॉन्सेप्ट की स्टोरी लाइन के साथ देखने को मिल जाती हैं। उम्मीद करता हूँ आपने एक भी मूवी को मिस नहीं किया होगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और दो वीडियोस आपको स्क्रीन पे भी दिख ही रही होंगी, उनको भी ज़रूर ट्राई करना।